एपने हाथों को उठाऊं और हिलाऊं तौबा करके अपने दिल में अपनी हाथ में परमिश्रों के सामने तौबा करते हुए कमियों को मानते हुए निकालते हुए आप रभू से कहेंगे कि परमिश्व मैं तयार हूँ तेरी हाथों में चलने के लिए मैं तयार हूँ मेरी जिन्दगी में तु काम करे जिस तरह इस्जाइलियों की जिन्दगी में किया धीरे धीरे करके तु उन चात्यों को रोके सामने से निकालता गया मैं विश्वास करता हूँ खुदावन आज तुपा करने के बाद मेरी जिन्दगी में तरी योजना पूरी होगी और तो मेरी जिन्दगी में काम करेगा बड़े काम करेगा उस से बड़े काम करेगा उठा अपने हादों को थेंक्यू जीसस बोलते हुए आंकी कार करते हुए घुटनों पर आके आंकी कार करो थेंक्यू जीसस बोलते हुए पर आंकी करते हुए खरा उसके और मुड़ते हुए पूंढे करते हुए अपनी कम्यों का मानते हुए नीकालते हुए आ अब बहू मतनी उठाव है किनूसर चलनी के लिए तयार हुए तो अपने हाथों में लेके मुझे चला मैं अपने आपको स्मर्भीत करता हूँ और करती हूँ मांगो ओची आवाज में थेंक्यू जीजस बोलते हूँ जब अपने हादों को उठाओ, जीजस को बुकारो सब लोग खड़े हो जाओ चर्च अपने हादों को उठाओ, बोलो ईश्यू मुझे आजाद कर अपनी महमा करीब इस वर्शिप को गाएक सब गाएक लिस्या तू आप हमारे बीच में आप हमारे बीच में हाथों को उठाकर तेरे चर्णों में आकर सजदा करता हूं तूजे हादो को उठाकर इसका अपनी हातों को उठाकर वर्शिप को तु ही मेरा बल है, तु ही मेरी शक्ति, तु ही मेरी आँगों की छो तु ही मेरा बल है, तु ही मेरी शक्ति, तु ही मेरी आँगों की छो आ, तु आ, तु आ, हमारे बीच में आ, तु आ, तु आ, तु आ, हमारे बीच में हाथों कोई उठाकर तेरे चर्णों में आकर सजिदा करता हूँ तु छे हाथों कोई उठाकर तेरे चर्णों में आकर सजिदा करता हूँ तु छे आ, तु आ, तु आ, हमारे बीच में आ, तु आ, तु आ, हमारे बीच में तु ही मेरी आशा, तु ही मेरा शास तु ही न होता, तो मैं न होता तु ही मेरी आशा, तु ही मेरा शास तु ही न होता, तो मैं न होता आ, तु आ, तु आ, हमारे बीच में ही जित धो आटो आटो हमारे बीच है Thank you Jesus मैं देक्राम पन्द गरभ को कुटे वह आपलोगों के बीच में मैं देक्राम पन्द फैंनेश को खो फोगों के बीच में मैं देक्रांभ गर्भी को लाइन लेकर वोक्तिसमा लेते हूए तू ही मेरी शक्ति, तू ही मेरी शक्ति, तू ही मेरी आखो की छोग। तू ही मेरी शक्ति, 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 त आमेन ओचा ये आशिष आपकी चर्च आमेन ओचा ये आशिष आपकी आप परमेश्र के गहरे बेदों को जान सकें कि कैसे आप परमेश्र में बढ़ सकते हैं कैसे आप दुष्टात्माओं से, नशों से, बिमारियों से और वंचों के श्रापों से आजाद हो सकते हैं